सो हे गाइस, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि कैसे आप लोग अपने blog के लिए एक niche सेलेक्ट कर सकते हो। बेसिकली एक परफेक्ट niche ढूंढ पाना एक बड़ा टास्क है आज के टाइम में। जब भी हम लोग blogging के बारे में कुछ सोचते हैं या फिर हम blogging के फील्ड में जाना चाहते हैं तो मेन चीज़ होती है कि हम किस पे blog बनाएं, हमारा इंटरेस्ट क्या है या फिर हम किस पे कंटेंट डिलीवर कर सकते हैं। ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है जो हमें अपने आप से पूछना होता है। और साथ साथ इसके साथ साथ हमें एक्सटर्नल डेटा को भी फॉलो करना होता है कि एक्सटर्नल डेटा उस पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में क्या कहता है। एक्सटर्नल डेटा से मेरा क्या मतलब है वो मैं आपको अभी बताने वाला हूँ। सो बेसिकली अगर आप लोग चाहते हो एक परफेक्ट niche ढूंढना, एक परफेक्ट category ढूंढना, तो इस वीडियो में मैं आपकी हेल्प करूंगा। तो आपको क्या करना है, आपको इस वीडियो को बस एंड तक देखना है और जो स्टेप्स मैं आपको बताने वाला हूँ या जिन चीज़ों को मैं आपको बताने वाला हूँ वो आपको फॉलो करनी है। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो। तो सबसे पहले अगर हम लोग बात करें एक परफेक्ट niche ढूंढने की, तो उसकी शुरुआत होती है हमसे, ना कि किसी एक्सटर्नल डेटा से या फिर ना कि मनी से, ना कि किसी, अ, we can say tool से। उसकी शुरुआत होती है हमसे। हम सबसे बड़ा टूल है अपना niche, अपनी category सेलेक्ट करने में। बेसिकली मैं क्या कह रहा हूँ ये मैं आपको समझाता हूँ। देखो, जब भी हम लोग एक blog के लिए कोई niche या कोई category ढूंढने जाते हैं तो हम लोग सबसे पहले ये देखते हैं कि वो category कितना profitable है, वो आपको कितना प्रॉफिट देगा, वो category आपको कितना मनी देगा। बेसिकली अगर मैं बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड भाषा में बात करूँ तो जनरली लोग मेरे को कॉल करते हैं और पूछते हैं या फिर वीडियोस के कमेंट सेक्शन में कमेंट डाउन करते हैं कि सर एक profitable niche बताओ। वो niche से पहले profitable वर्ड लगाते हैं और ऐसा सिर्फ और सिर्फ इसलिए है क्योंकि वो लोग blogging के नहीं, वो लोग पैसे के पीछे भाग रहे हैं। वो लोग चाहते हैं कि उनको जल्दी से जल्दी ज़्यादा से ज़्यादा पैसा मिले, ज़्यादा से ज़्यादा मनी अर्न हो पाए उनका। तो ये जो अप्रोच है ये बिल्कुल गलत है। आपको एक ऐसा niche सेलेक्ट करना है जो आपके इंटरेस्ट के अंडर आता हो, जिस पे आप लोग कॉन्फिडेंट हो और जिस पे आप लोग अपना बेस्ट डिलीवर कर सकते हो, जिस पे आप लोग एक लंबे टाइम तक कंटेंट डिलीवर कर सकते हो। आपको एक ऐसा niche सेलेक्ट करना है और ऐसा niche आपको सेलेक्ट करने के जो बेनिफिट्स मिलेंगे वो काफ़ी प्रीशियस हैं, वो काफ़ी we can say unlimited है। अगर मैं बात करूं, अ, बेनिफिट्स की तो सबसे बड़ा बेनिफिट है वो है कंटेंट। कंटेंट आप क्वालिटी डिलीवर कर पाओगे और कंसिस्टेंटली डिलीवर कर पाओगे। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं, मैं आपको समझाता हूं। कुछ लोग होते हैं जो लोग माइक्रो blogging शुरू कर लेते हैं या फिर माइक्रो niche blogging शुरू कर लेते हैं, और वो लोग ऐसा क्यों शुरू कर रहे होते हैं? क्योंकि उन्हें पैसा चाहिए होता है, क्योंकि वो लोग blogging को नहीं परस्यू कर रहे, बेसिकली वो लोग मनी को परस्यू कर रहे हैं। तो ऐसे में वो लोग क्या करते हैं, जब वो माइक्रो niche blogging शुरू करते हैं तो शुरू तो वो अच्छे से कर लेते हैं, लेकिन 10 या 12 दिन बाद ही उनका जो कंटेंट है वो खत्म हो जाता है, या फिर एक महीने बाद कंटेंट खत्म हो जाता है, और फिर वो लोग ब्लैंक हो जाते हैं कि यार अब क्या करें हम लोग, हमारे पास कुछ करने को ही नहीं बचा, कंटेंट ही खत्म हो गया। तो ऐसा सिर्फ और सिर्फ इसलिए है, लैक ऑफ कंटेंट जो है वो सिर्फ और सिर्फ इसलिए है, वेदर वो किसी भी category में हो, वो इसलिए क्योंकि आप लोगों ने अपना इंटरेस्ट का टॉपिक नहीं चुना था, आप लोगों ने वो टॉपिक नहीं चुना था जिस पर आप बेस्ट डिलीवर कर सकते हो। तो आप एक चीज सोच के चलो कि आप एक ऐसा टॉपिक अगर चूज करते हो जिसमें आप लोगों का इंटरेस्ट है, तो आप लोग उसमें ऑब्वियसली लंबे टाइम तक टिक पाओगे, आप लोग एक बड़े गेम के प्लेयर बनोगे उसमें। तो आप लोगों को जो सबसे पहली चीज ध्यान में रखनी है वो रखनी है कि आपको एक ऐसा टॉपिक ढूंढना है जिसमें आपका इंटरेस्ट हो, जिसमें आप अच्छे हो, जो आपका टैलेंट हो, जो आपकी स्किल हो और जो आप we can say अच्छे तरीके से लोगों को बता सकते हो।
अब हम लोग बात करते हैं कि अगर आपने एक ऐसा टॉपिक फिगर आउट कर लिया है जो आपके इंटरेस्ट के अंदर आता है, तो अब उसको हम लोग कैसे और फिल्टर कर सकते हैं। उसको फिल्टर करने के लिए अब आता है एक्सटर्नल डेटा, अब आता है हमारे टूल्स, अब आते हैं हमारी दूसरी चीजें कि हम लोग उसको कैसे फिल्टर आउट करें, उसको कैसे स्पेसिफिक बनाएं। तो वो मैं आपको बताता हूँ। देखो आपको क्या करना है, फॉर एग्जाम्पल मैं एग्जाम्पल के तौर पे एक वी can say topic लेता हूँ जिसका नाम है डिजिटल मार्केटिंग। तो मैं क्या करता हूँ, मैं डिजिटल मार्केटिंग टॉपिक लेता हूँ और मैं सोचता हूँ कि यार मैं डिजिटल मार्केटिंग में अच्छा हूँ। फॉर एग्जाम्पल मैं अपनी बात करूँ तो मैं डिजिटल मार्केटिंग में अच्छा हूँ और मैं डिजिटल मार्केटिंग पे लोगों को बताना शुरू करूंगा। लेकिन एक्चुअल में डिजिटल मार्केटिंग में भी मेरे को ये देखना पड़ेगा कि एक्चुअल में क्या डिजिटल मार्केटिंग पे मैं काम कर सकता हूँ। मैंने ये तो फिगर आउट कर लिया कि मेरा इंटरेस्ट किसमें है, लेकिन जिसमें मेरा इंटरेस्ट है क्या एक्चुअल में वो एक अच्छा टॉपिक है, क्या एक्चुअल में मैं उस पर काम कर सकता हूँ। उसमें हेल्प करेंगे आपके डिफरेंट टाइप्स ऑफ टूल्स जो आपको अवेलेबल है इंटरनेट के ऊपर, जैसे उबर सजेस्ट हो गया, गूगल कीवर्ड प्लानर हो गया, मोज हो गया, आरएफ हो गया, ये सारे टूल्स, या फिर कीवर्ड्स टूल डॉट आई ओ हो गया, ये सारे टूल्स आपकी हेल्प करेंगे। इनमें से आप किसी भी टूल को उठा के देख लो, इसका एक वी कैन से अगर आप प्रैक्टिकल अप्रोच देखना चाहते हो कि कैसे हम लोग वी कैन से कीवर्ड रिसर्च कर सकते हैं या फिर उस पर्टिकुलर टॉपिक को फिगर आउट कर सकते हैं, तो मेरा एक वीडियो है, आई बटन में आपको वीडियो मिल जाएगा, उसमें मैंने प्रैक्टिकली करके दिखाया कि इन टूल्स की हेल्प से आप कैसे कर सकते हो। अभी वीडियो को स्किप मत करना, अभी वो वीडियो अभी भी आई बटन में ही पिन रहने वाला है एंड तक इस वीडियो के, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है, अभी स्किप मत करना, जाके उसको आराम से देखना इस वीडियो को फिनिश करने के बाद। लेकिन अभी भी काफी सारी चीजें इस वीडियो के अंदर बची हुई हैं। तो देखो अभी हम लोग बात करते हैं कि कैसे उन टूल्स की हेल्प से हम लोग ये फिगर आउट कर सकते हैं कि जो niche हमने फाइंड आउट किया है अपने इंटरेस्ट के बेसिस पे वो हमारे लिए बेनिफिशियल है या नहीं है, वो मैं आपको बताता हूँ। तो देखो किसी भी niche के आपको प्रीवियस ईयर डेटा पे या फिर करंट डेटा पे फोकस करना है कि उस niche में सर्च वॉल्यूम कितना है, एसईओ डिफिकल्टी कितना है, पेड डिफिकल्टी कितना है, उस वो उस पर्टिकुलर कीवर्ड पे या फिर उस पर्टिकुलर टॉपिक पे काम करने के लिए मेरे को कितना ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, कितने बैकलिंक्स बनाने पड़ेंगे और वी कैन से उस पर्टिकुलर कीवर्ड का सीपीसी कितना है। ये सारी चीज़ें आप लोगों को ध्यान रखनी है। बेसिकली अगर मैं इन सारी चीज़ों को इलेबोरेट करूं तो सबसे पहले अगर हम लोग बात करें सर्च वॉल्यूम की, तो आपको एक ऐसा कीवर्ड ढूंढना होगा जिसका सर्च वॉल्यूम हाई होगा, जिसको ज़्यादा से ज़्यादा लोग सर्च करते होंगे। अगर आपने एक ऐसा कीवर्ड ढूंढा है जिसपे सर्च वॉल्यूम बहुत लो है, उसको जनरली लोग सर्च ही नहीं करते, तो उसका कोई फायदा नहीं है। जब लोग सर्च ही नहीं करेंगे तो ट्रैफिक नहीं आएगा, और ट्रैफिक नहीं आएगा तो आपका blog सक्सेसफुल नहीं होगा। ठीक है, तो आप लोगों को एक ऐसा टॉपिक ढूंढना है जिसपे काफी लोग सर्च करते हो। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं हमारा दूसरा चीज जो है SEO difficulty. Basically SEO difficulty क्या होता है कि अगर आप किसी पर्टिकुलर कीवर्ड पे या किसी टॉपिक पे अगर गूगल के फर्स्ट पेज पे रैंक करना चाहते हो एसईओ के थ्रू, यानी एसईओ वाले रिजल्ट्स में आप जाना चाहते हो, तो उनमें जाने के लिए आपके लिए उस टॉपिक के अंदर कितनी डिफिकल्टी है, आपको कितना डिफिकल्टी फेस करना पड़ेगा, कितना ज्यादा कॉम्पिटिशन है एसईओ के अंदर, ये होता है हमारा एसईओ डिफिकल्टी। तो अगर किसी टॉपिक का एसईओ डिफिकल्टी बहुत ज्यादा है तो आपको उस टॉपिक को भी अवॉइड करना है, क्योंकि आप उस टॉपिक में स्टैंड आउट ही नहीं कर पाओगे, और अगर आप स्टैंड आउट कर भी पाओगे तो आपको बहुत ज्यादा मेहनत करना पड़ेगा। तो एसईओ डिफिकल्टी अगर किसी टॉपिक का ज्यादा है तो उस टॉपिक को आपको अवॉइड करना है जनरली। अब हम लोग बात करते हैं हमारे नेक्स्ट टर्म के बारे में, जो कि हमारा paid difficulty. Basically paid difficulty क्या होता है कि अगर हम किसी टॉपिक पे वी कैन से गूगल के अंदर एडवर्टाइजमेंट्स के थ्रू या फिर पेड रिजल्ट्स के अंदर रैंक करना चाहते हैं तो उसके लिए हमारे पास कितना कंपटीशन है, कितनी डिफिकल्टी है। अगर किसी टॉपिक का पेड डिफिकल्टी ज़्यादा है तो आपको उसे भी अवॉइड करना है। वैसे जनरली हम लोग आज के टाइम में एसईओ को ही ज़्यादा प्रीफर करते हैं, हम लोग एसईएम को भी प्रीफर करते हैं, लेकिन जनरली जो लोग होते हैं वो फ्री ऑफ कॉस्ट जाना चाहते हैं, वो लोग प्रमोशन एसईओ के थ्रू प्रीफर करते हैं। जनरली जो लोग blog वी कैन से आज के टाइम में चला रहे होते हैं वो एड कैंपेन्स पे पैसा खर्च नहीं करना चाहते, इसलिए पेड डिफिकल्टी का उतना इंपैक्ट नहीं पड़ता। लेकिन अगर आप प्लान कर रहे हो कि आप लोग एड कैंपेन्स चलाओगे अपने अकाउंट के या फिर अपने blog के, तो आप लोग पेड डिफिकल्टी को भी कंसिडर जरूर कीजिएगा। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं सीपीसी की। बेसिकली सीपीसी क्या होता है? सीपीसी होता है कॉस्ट पर क्लिक, कि जब भी आप उस कीवर्ड पे या उस पर्टिकुलर टॉपिक पे आप blog क्रिएट करोगे और आपको एक बार मोनेटाइजेशन मिल जाएगा तो एक एड पे क्लिक का आपको कितना पे आउट मिलेगा। बेसिकली सीपीसी का मतलब होता है कॉस्ट पर क्लिक, यानी कि आपको एक क्लिक का एक एड के ऊपर कितना पेमेंट मिलेगा। तो अगर किसी कीवर्ड की या किसी टॉपिक की सीपीसी बहुत हाई है तो वो आपके लिए बेनिफिशियल कीवर्ड है, अगर बहुत लो है तो उतना अच्छा कीवर्ड नहीं है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं हमारा बैकलिंक्स की, कि नंबर ऑफ बैकलिंक्स कितने क्रिएट करने पड़ेंगे मेरे को किसी भी कीवर्ड पे या किसी भी टॉपिक पे रैंक करने के लिए गूगल के अंदर। तो अगर मेरे को नंबर ऑफ बैकलिंक्स ज़्यादा क्रिएट करने पड़ रहे हैं तो इसका मतलब वो टॉपिक मेरे लिए उतना अच्छा नहीं है। मैं ये नहीं कह रहा कि अच्छा नहीं है, अच्छा हो सकता है, लेकिन उतना अच्छा नहीं है। और अगर हम लोगों को नंबर ऑफ बैकलिंक्स कम क्रिएट करने पड़ रहे हैं तो मेरे लिए वो टॉपिक काफ़ी अच्छा है, मैं उस टॉपिक पे काफ़ी ज़्यादा बेटर काम कर सकता हूँ। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को ध्यान रखनी है और इन चीज़ों को वी कैन से एक तरीके से समराइज करके, इन चीज़ों को कॉन्स्टिट्यूट करके, इन चीज़ों के अराउंड रिवॉल्व करते हुए आपको एक टॉपिक, एक अच्छा टॉपिक फिगर आउट करना है जो कि आपकी काफ़ी हेल्प करेगा वी कैन से blogging के फील्ड में सक्सेसफुल होने में, और आप लोग लंबे समय तक अपनी ऑडियंस के लिए क्वालिटी डिलीवर कर पाओगे। देखो मैं अभी भी कहता हूं कि अगर आप लोग blogging परस्यू कर रहे हो तो पैसे के पीछे मत भागो, पैसा एक second we can say secondary चीज़ है जो कि आपको इवेंचुअली मिल ही जाएगा अगर आप लोग blogging अच्छे से कर लोगे। तो ये चीज़ आप लोगों को दिमाग में बैठा लेनी है शुरुआत में कि अगर आप लोग मनी के पीछे भागोगे blogging के blogging के अंदर तो आप लोगों का सक्सेस रेशियो उतना ही डाउन हो जाएगा, आप लोगों को उतना ज़्यादा सक्सेस नहीं मिलेगा। तो आप लोगों को जो मेन चीज़ परस्यू करनी है, जो चीज़ चेज करनी है, वो है आपकी blogging. आपको प्योर blogging करनी है और मेहनत से करनी है। अगर आप लोग ये कर पाओगे बिना कोई शॉर्ट ट्रिक करे, देखो जो अच्छी चीज़ें होती हैं या जो बड़ी चीज़ें होती हैं उन तक जाने का कोई भी छोटा रास्ता नहीं होता, एक शॉर्ट ट्रिक नहीं होती है, फिर एक वी कैन से बाईपास नहीं होता। आप लोगों को मेहनत करके एक वी कैन से जो आपका ऑफिशियल तरीका होता है, जो ऑफिशियल रास्ता होता है, उससे जाना होता है। तो आप लोगों को ये सारी चीज़ें ध्यान में रखनी है, एक अच्छा टॉपिक, एक अच्छा कीवर्ड फाइंड आउट करते हुए। और आप लोगों को अगर आप इन तरीकों से वीकेंड से जाते हो तो हंड्रेड परसेंट सक्सेस मिलेगी, ये मेरी गारंटी है। ओके, तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बने रहिए हमारे साथ ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए। Thank you so much.